नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 11 नवंबर, दिन शनिवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले आप सभी को Bihari news की ओर से Chhoti Diwali की हार्दिक शुभकामनाएं। अब एक नजर सुर्खियों पर। आज है Chhoti Diwali, जाने इसका महत्व। राज्य के प्रत्येक ग्राम पंचायत में Kisan Chaupal की हुई शुरुआत। Diwali और छठ पूजा को लेकर बिहार पुलिस ने की बड़ी तैयारी। अमिताभ बच्चन के शो केबीसी में पहुंचे बिहार के शंकर। पाकिस्तान को सेमीफाइनल में पहुंचने के लिए वसीम अकरम ने दिया अनोखा सुझाव। अब, अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Gujarat के Anganwadi केंद्रों में दस हजार से अधिक वर्कर और हेल्पर की भर्ती। Gujarat सरकार के महिला एवं बाल विभाग के अंतर्गत राज्य के विभिन्न जिलों में स्थित Anganwadi केंद्रों में वर्कर और हेल्पर के 10,400 पदों के लिए भर्ती निकाली गई है। ऐसे में वो लोग जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वह Gujarat सरकार के कॉमन भर्ती portal E dash H R M S dot Gujarat dot G O V dot in पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन करने की अंतिम तारीख 30 नवंबर 2023 तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो उम्मीदवार को किसी मान्यता प्राप्त बोर्ड से 10वीं पास होना अनिवार्य है। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए जारी किए गए अधिसूचना को देख सकते हैं। आज है Chhoti Diwali, जाने इसका महत्व। आज यानी कि 11 नवंबर को Chhoti Diwali मनाई जा रही है। बता दें कि यह Diwali से ठीक एक दिन पहले मनाई जाती है। वहीं Chhoti Diwali के दिन Hanuman Jayanti भी होती है। इसके अलावा आज ही के दिन भगवान श्री कृष्ण के द्वारा Narakasura नामक असुर का वध किया गया था, इसलिए आज के दिन को नरक चतुर्दशी भी कहते हैं। ऐसी मान्यता है कि नरक चतुर्दशी के दिन सुबह स्नान करने के बाद भगवान कृष्ण की पूजा करने से सौंदर्य की प्राप्ति होती है। मालूम हो कि Chhoti Diwali के दिन शाम को घर के बाहर मृत्यु के देवता यमराज को दक्षिण दिशा में दीप दान दिया जाता है, क्योंकि शास्त्रों में ऐसा कहा गया है कि नरक चतुर्दशी के दिन यम को दीप दान करने से जातक का अकाल मृत्यु का भय नहीं रहता। इसके अलावा दक्षिण दिशा में दिया जलाने से व्यक्ति को पितरों का आशीर्वाद भी प्राप्त होता है और पापों का नाश होता है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आज यानी कि 11 नवंबर को एक बजकर उनसठ मिनट से चतुर्दशी तिथि आरंभ हो रही है और अगले दिन 12 नवंबर को दोपहर के दो बजकर पैंतालीस मिनट तक रहेगी। ऐसे में Chhoti Diwali 11 नवंबर शनिवार 2023 को मनाई जा रही। बिहार विधान परिषद में पारित हुए छह विधेयक, 305 प्रश्न हुए स्वीकृत। 6 नवंबर से शुरू हुए बिहार विधानसभा के शीतकालीन सत्र में कुल 5 बैठकें आयोजित हुई, जिसमें कुल 6 विधेयक पारित किए गए, जिनमें बिहार विनियोग विधेयक 2023, बिहार सचिवालय सेवा विधेयक 2023, बिहार माल और सेवा कर विधेयक 2023, बिहार पंचायत राज विधेयक, बिहार पदों एवं सेवाओं की रिक्तियों में आरक्षण विधेयक 2023, बिहार आरक्षण विधेयक 2023 शामिल है। इसके साथ ही इस सत्र में कुल तीन प्रश्नों की सूचनाएं प्राप्त हुई, 305 प्रश्नों को स्वीकृत किया गया और कुल 132 प्रश्न अनागत हुए, जबकि एक सौ तिहत्तर लंबित प्रश्नों को आगामी सदन की मेज पर रखने हेतु सरकार से अनुशंसा की गई। वहीं सत्र में ध्यानाकर्षण की कुल 50 सूचनाएं प्राप्त हुई, जिनमें से 27 ध्यानाकर्षण सूचनाएं सदन लाए जाने के लिए स्वीकृत हुए। वहीं शून्यकाल की कुल 16 सूचनाएं प्राप्त हुई और सभी स्वीकृत की गई। बिहार के इन तेरह जिलों में लगाए जाएंगे स्मार्ट मीटर। बिहार के तेरह जिलों में स्मार्ट मीटर लगाए जाने वाले हैं। इसको लेकर South Bihar power distribution company limited के प्रबंध निदेशक महेंद्र कुमार एवं इंटेली स्मार्ट के बीच विद्युत भवन में एग्रीमेंट किया गया है, जिसके तहत कुल पैंतीस लाख दस हजार स्मार्ट मीटर लगाए जाएंगे। बता दें कि जिन तेरह जिलों में स्मार्ट मीटर लगाए जाएंगे उनमें बिहार की राजधानी पटना समेत भोजपुर, बक्सर, lakhisarai, kaimur, nalanda, गया, munger, nawada, औरंगाबाद, अरवल, jehanabad और rohtas शामिल है। मालूम हो कि कंपनी के द्वारा मीटर लगाने की शुरुआत जनवरी दो हजार चौबीस से की जाएगी। वहीं इस कार्य को पूरा करने का लक्ष्य अगला सत्ताईस महीना रखा गया है। इस बारे में सीएमडी संजीव हंस के द्वारा कहा गया है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा दिए गए दिशा निर्देश के अनुसार डिस्कॉम कंपनियां दो हज़ार पच्चीस मार्च तक बिहार में स्मार्ट मीटर को लगाने के लिए युद्ध स्तर पर कार्य कर रही है। वहीं एसबीपीडीसीएल के एमडी महेंद्र कुमार के द्वारा कहा गया कि स्मार्ट मीटर लगाने से पहले सभी को जागरूक किया जाएगा ताकि उपभोक्ताओं को रिचार्जिंग करने में किसी प्रकार की असुविधा का सामना न करना पड़े। बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे उदयपुर वन्य जीव अभ्यारण्य के बारे में। उदयपुर वन्य जीव अभ्यारण्य भारत के बिहार राज्य के पश्चिम चंपारण जिले में स्थित एक वन्य जीव अभ्यारण्य है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ अठहत्तर में हुई थी और इसका क्षेत्रफल आठ दशमलव सात चार वर्ग किलोमीटर है। वन्य जीव अभ्यारण्य मुख्य रूप से आर्द्र भूमि है जो गंडकी नदी के बाढ़ क्षेत्र में एक ऑक्सबो झील पर स्थित है। यह निवासी और प्रवासी दोनों प्रकार के जलीय पक्षियों का घर है। अभ्यारण्य में दलदली वन, शुष्क नदी वन और खैर शिशु वन के क्षेत्र है। यह निचले गंगा के मैदानों में नम पर्णपाती वन क्षेत्र का है। अभ्यारण्य में एक विश्राम गृह है। निकटतम शहर और रेलवे स्टेशन बेतिया है। अभ्यारण्य चंपारण वन प्रभाग के उपनिदेशक के अधिकार क्षेत्र में है, जिसका मुख्यालय बेतिया में है। यह अभ्यारण्य बेतिया आर्द्रभूमि से लगभग आधे घंटे की दूरी पर है। इस अभ्यारण्य में आपको बहुत सारे जंगली जीव देखने को मिलते हैं। इसके अलावा यहाँ पर झील भी है जहाँ विभिन्न प्रकार की मछलियां हैं। साथ ही पक्षियों की अलग अलग प्रजातियां भी देखने को मिलती है। Diwali और छठ पूजा को लेकर बिहार पुलिस ने की बड़ी तैयारी। Diwali और छठ पूजा में होने वाले गड़बड़ियों को लेकर बिहार पुलिस के द्वारा इससे निपटने के लिए पूरी तैयारी कर ली गई है। बता दें कि त्योहारों में विधि व्यवस्था बनी रहे और त्योहारों को सुरक्षित मनाया जा सके, इसके लिए आगामी पंद्रह दिनों के लिए पूरे राज्य में बड़ी संख्या में पुलिस बलों की तैनाती कर दी गई है। इसके साथ ही पुलिस के द्वारा सोशल मीडिया पर भी पैनी नजर रखी जाएगी। इस बारे में एडीजी जेएस गंगवार के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि आगामी पंद्रह दिनों के लिए सिपाहियों के चौबीस कंपनी बल तैनात किए गए हैं। करीब तेरह हजार पुलिस बल की तैनाती भी की गई है और साथ ही इसके अलावा होम गार्ड को भी लगाया जाएगा और साथ ही अश्वारोही बल को भी तैनात किया जाएगा। बता दें कि छठ पर्व पर भीड़ नियंत्रण को लेकर ट्रैफिक व्यवस्था और गोताखोरों की व्यवस्था के साथ साथ साफ सफाई की व्यवस्था के लिए भी निर्देश दिए गए हैं। इसके अलावा काली पूजा और लक्ष्मी पूजा के खत्म होने के बाद मूर्तियों के विसर्जन को लेकर पुलिस बल की तैनाती की गई है। वहीं गृह मंत्रालय के द्वारा भी सात कंपनी की तैनाती की गई है। बिहार विधान परिषद से भी पास हुआ आरक्षण विधेयक 2023। बीते दिन शीतकालीन सत्र का पांचवा और आखिरी दिन रहा। ऐसे में बीते दिन बिहार विधान परिषद में आरक्षण विधेयक 2023 पारित हो गया है। वहीं अब यह विधेयक राज्यपाल के पास जाएगा और वहां से मंजूरी मिलने के बाद यह एक कानून बन जाएगा और फिर इस पर सामान्य प्रशासन विभाग के द्वारा नियमावली तैयार की जाएगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस विधेयक को पहले बीते गुरुवार को विधानसभा में सभी की सहमति से पास कर दिया गया था। ऐसे में अब राज्य में सरकारी नौकरियों और शैक्षणिक संस्थानों के नामांकन में अब आरक्षण का दायरा पचहत्तर प्रतिशत होगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि संशोधित अधिनियम के तहत अनुसूचित जाति को अब बीस प्रतिशत आरक्षण दिया जाएगा, तो वहीं अनुसूचित जनजाति को दो प्रतिशत, पिछड़ा वर्ग को अठारह प्रतिशत और अत्यंत पिछड़ा वर्ग की पच्चीस प्रतिशत आरक्षण दिए जाएंगे। ऐसे में सामान्य वर्ग के लिए बची पच्चीस फीसदी को ही माना जाएगा। बेगूसराय में शिक्षकों पर भड़के के के पाठक। बीते दिन बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक बेगूसराय पहुंचे, जहां उन्होंने कई स्कूलों का निरीक्षण किया। इस दौरान उनके साथ बेगूसराय के जिलाधिकारी रोशन कुशवाहा, जिला शिक्षा पदाधिकारी सहित कई कर्मी मौजूद रहे। बता दें कि बीते दिन निरीक्षण के दौरान के के पाठक जब जेके स्कूल पहुंचे तो वो काफी गुस्से में नजर आए। इस दौरान गुस्से में लाल पीले के के पाठक के द्वारा शिक्षकों से कहा गया कि इतनी सारी फौज है, तनख्वाह देने निकलते हैं तो चालीस चालीस हजार करोड़ का होता है। मैं इसी विद्यालय में चार सौ बच्चों को स्कूल से निकाल सकता हूं जो ठीक से विषय भी नहीं पढ़ सकते। उन्होंने शिक्षकों से कहा कि आप लोग बच्चों की पीढ़ियों को बर्बाद करने का काम कर रहे हैं। मुझे तब गुस्सा आता है जब देखता हूं कि बच्चे किताब खोलकर एक लाइन भी नहीं पढ़ पाते। आप लोगों ने अब तक किया क्या है? वहीं इस दौरान के के पाठक मीडिया से मुखातिब होने से बचते रहे और मीडिया के किसी भी सवाल का जवाब नहीं दिया। अमिताभ बच्चन के शो केबीसी में पहुंचे बिहार के शंकर। बॉलीवुड के सुपरस्टार कहे जाने वाले अमिताभ बच्चन के शो कौन बनेगा करोड़पति में बिहार के छपरा के रहने वाले रविशंकर उपाध्याय, जिन्होंने पांच सालों तक लोगों की सेवा कर बड़ा काम किया है, वो नजर आने वाले हैं। बता दें कि शो की शूटिंग छपरा में हुई, जिसमें मुख्य अतिथि के रूप में रविशंकर मौजूद रहे। इस बारे में रविशंकर के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि जब उन्हें शो की ओर से फोन आया तो उन्हें यह कॉल फर्जी लगा, लेकिन यहाँ तक पहुंचना गर्व की बात है। आपकी जानकारी के लिए बता दें केबीसी के इस शो की शूटिंग पहले ही हो गई थी, लेकिन नवंबर में इस शो का प्रसारित किया जाएगा। मालूम हो कि रविशंकर उपाध्याय को इस शो में जगह उनके समाज सेवा करने के कारण ही दी गई है। इन्हें राज्य के बाहर भी कई लोगों के द्वारा जाना जाता है। दरअसल ये अपने सहयोगियों के साथ ठंड के दिनों में भी अपनी परवाह किए बिना देर रात तक सड़कों पर घूम घूम कर लोगों को भोजन कराते हैं।
राज्य के प्रत्येक ग्राम पंचायत में Kisan Chaupal की हुई शुरुआत। बिहार सरकार के कृषि विभाग के द्वारा राज्य के प्रत्येक ग्राम पंचायत में 10 नवंबर से 15 दिसंबर 2023 तक Kisan Chaupal का आयोजन किया जा रहा है, जिसका मुख्य उद्देश्य कृषि विभाग द्वारा संचालित सभी योजनाओं को किसानों तक पहुंचाना, कृषि क्षेत्र से जुड़े किसानों की समस्याओं का समाधान करना, कृषि की नवीनतम तकनीकी की जानकारी किसानों तक पहुंचाना, किसान हित समूह एवं खाद्य सुरक्षा समूह का निर्माण एवं आत्मा के माध्यम से निबंधन कराना और किसान उत्पादक संगठन का निर्माण करना है। वहीं अगर हम इस कार्यक्रम के मुख्य आयाम की बात करें तो चतुर्थ कृषि रोड मैप के विभिन्न आयामों की जानकारी देना, मिट्टी जांच के आधार पर संतुलित मात्रा में उर्वरकों का प्रयोग करने को बढ़ावा देना, फसल अवशेष प्रबंधन एवं जैविक खेती को बढ़ावा देना और कृषि विशेषज्ञों द्वारा रबी फसलों की तकनीकी जानकारी देना है। विशेष जानकारी हेतु जिला स्तर पर परियोजना निदेशक आत्मा, उप परियोजना निदेशक आत्मा एवं प्रखंड स्तर पर प्रखंड तकनीकी प्रबंधक, सहायक तकनीकी प्रबंधक तथा पंचायत के कृषि समन्वयक से संपर्क करें या किसान call centre toll free number एक आठ शून्य शून्य एक आठ शून्य एक पाँच पाँच एक पर भी संपर्क कर सकते हैं। मनीष कश्यप को मिली जमानत, एनएसए की धारा भी हटी। तमिलनाडु में प्रवासी बिहारियों के साथ मारपीट और हिंसा के कथित मामले में फंसे बिहार के मनीष कश्यप को बड़ी राहत मिली है। दरअसल मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार मनीष कश्यप की जमानत अर्जी को मदुरै कोर्ट के द्वारा मंजूर कर दिया गया है और साथ ही मनीष कश्यप पर लगे एनएसए की धाराओं को भी हटा दिया गया है। हालांकि उनकी तुरंत रिहाई होने पर संशय बना हुआ है, क्योंकि उन पर बिहार में भी मामला दर्ज है। ऐसे में सवाल यह उठता है कि उन्हें बाकी मामलों में जमानत कब मिलती है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि फिलहाल मनीष कश्यप तमिलनाडु में बिहार प्रवासी श्रमिकों पर हमले के फर्जी वीडियो साझा करने के आरोप में बिहार की राजधानी पटना के बेऊर जेल में है। दरअसल बिहार पुलिस के आर्थिक अपराध इकाई के द्वारा दायर वित्तीय गड़बड़ी के एक मामले में इस साल अगस्त में पटना सिविल कोर्ट के द्वारा उन्हें बेऊर जेल में रखने का आदेश दिया गया था। बिहार की मनीषा रानी ने खोला बिग बॉस का राज। बिग बॉस ओटीटी दो की सेकंड रनर अप विनर रही मनीषा रानी को लोगों के द्वारा खूब पसंद किया जाता है। शो के बाद वह सोशल मीडिया पर छाई हुई रहती हैं। बता दें कि हाल ही में मनीषा रानी के द्वारा भारती सिंह के पॉडकास्ट में अपने पर्सनल लाइफ, प्रोफेशनल लाइफ और बिग बॉस को लेकर कई बातचीत की गई। दरअसल जब भारती ने मनीषा रानी से पूछा कि क्या बिग बॉस स्क्रिप्टेड होती है, इसके जवाब में मनीषा जवाब देती है कि मुझे भी पहले ऐसा ही लगता था कि यह स्क्रिप्टेड होती है, लेकिन जब मैं शो में गई तो पता चला कि ये रियलिटी शो है। ऐसा नहीं है कि बिग बॉस मुझे पहले ही बताएंगे कि क्या करना है। हाँ, बस ऐसा है कि वह सिचुएशन ऐसी क्रिएट कर लेते हैं कि अपने आप माहौल बदल जाता है। इसके साथ ही मनीषा रानी ने अपने पार्टनर को लेकर कहा कि उनका जब भी रिलेशन शुरू होगा तो वह सीरियस ही रहेंगे, ऐसा नहीं है कि सिर्फ टाइम पास होगा। उन्होंने कहा कि मैं कुछ महीने के रिलेशनशिप के बाद ही शादी करना चाहूंगी।
vaishali में शराब कारोबारियों ने पुलिसकर्मियों को की रौंदने की कोशिश, शराब के साथ तस्कर गिरफ्तार। बिहार में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन शराब तस्करी से जुड़े मामले सुनने को मिलते रहते हैं। बता दें कि ताजा मामला vaishali जिले के सहदेई ओपी क्षेत्र का है, जहां पुलिस के द्वारा गाड़ी को पकड़ने की कोशिश की तो, तो चालक के द्वारा गाड़ी से पुलिसकर्मियों को रौंदना चाहा, लेकिन गाड़ी अनियंत्रित होकर गड्ढे में जा गिरी, जिसके बाद जेसीबी की मदद से गाड़ी को बाहर निकाला गया। वहीं इस दौरान पुलिस के द्वारा गाड़ी से दो सौ लीटर देसी शराब बरामद की गई और साथ ही एक तस्कर की भी गिरफ्तारी की गई है, जिसकी पहचान अरुण कुमार के रूप में की गई। वहीं पुलिस के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार इस गाड़ी पर प्रेस लिखा हुआ है और यह गाड़ी ड्राइवर के एक दोस्त की हो सकती है। फिलहाल इस मामले पर पुलिस के द्वारा जांच पड़ताल किया जा रहा है। राज्य में पछुआ हवा ने बढ़ाई ठंड। बिहार के जलवायु में भारी बदलाव देखने को मिल रहा है। इन दिनों एक तरफ जहां ठंड की मात्रा में कमी देखने को मिल रही, तो वहीं दूसरी तरफ हवा की गुणवत्ता में भी कमी आ गई है। मौसम विभाग के तरफ से जारी अपडेट के अनुसार इन दिनों ठंड की मात्रा में भारी कमी देखी जा रही है। हालांकि यह बताया जा रहा है कि दिन में मौसम का मिजाज शुष्क बना रहने वाला है। न्यूनतम तापमान में कमी देखने को मिलेगी। मौसम विभाग की तरफ से जारी अपडेट के अनुसार इन दिनों मौसम का मिजाज शुष्क बना रहेगा। प्रदेश का सर्वाधिक तापमान बत्तीस दशमलव तीन डिग्री दर्ज किया जाएगा। प्रदेश में हल्के से मध्यम स्तर का कोहरा दर्ज किया जाएगा। विभाग की तरफ से यह भी बताया गया है कि प्रदेश के अधिकांश इलाकों में धुंध छाए रहने की पूरी संभावना है। वहीं गंगा के इलाकों और हिमालय के तलहटी वाले इलाकों में कोहरे की संभावना है। अगले 48 घंटों के दौरान राज्य के न्यूनतम तापमान में एक से दो डिग्री तक की कमी देखी जा सकती है। विभाग की तरफ से यह कहा जा रहा है कि जिस तरह से तापमान में कमी देखी जा रही है, उस हिसाब से छठ का समय आते आते ठंड बढ़ सकती है। विधानसभा में गूंजा क्रिकेट एसोसिएशन में भ्रष्टाचार का मामला। बीते दिन बिहार विधानसभा के शीतकालीन सत्र के दौरान जेडीयू विधायक डॉक्टर संजीव के द्वारा ध्यानाकर्षण के दौरान क्रिकेट में भ्रष्टाचार का मामला उठाया गया। जेडीयू विधायक की ओर से बिहार क्रिकेट एसोसिएशन की कार्यप्रणाली पर सवाल खड़े किए गए। उन्होंने ईटीवी से बातचीत करते हुए कहा कि बिहार क्रिकेट एसोसिएशन पर मनमाने ढंग से काम करने का आरोप लगाते हुए कहा कि प्रतिभावान खिलाड़ियों को मौका नहीं दिया जाता, बल्कि बिहार के बाहर के खिलाड़ियों को पैसा लेकर मौका दिया जा रहा है। उन्होंने राकेश तिवारी के खिलाफ शिकायत भी दर्ज करवाई है। विधानसभा में भी मामले को उठाया गया है। पक्ष और विपक्ष के दर्जनों विधायकों के द्वारा हस्ताक्षर किए गए हैं। उन्होंने कहा कि राजीव तिवारी को बीजेपी के द्वारा कोषाध्यक्ष बनाया गया है, जबकि उन पर गंभीर आपराधिक मामले दर्ज हैं। मेरे पास उनके खिलाफ पक्के प्रमाण है और मैं किसी भी सूरत में उन्हें बख्शने नहीं वाला। तेजस्वी यादव के मुख्यमंत्री बनने का हुआ खुलासा। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव को अपना उत्तराधिकारी बताया जा चुका है। वहीं बीते दिन बिहार विधानसभा परिसर में लड्डू खिलाने को लेकर हुई बहस में यह भी खुलासा हो गया है कि तेजस्वी कब मुख्यमंत्री बनने जा रहे हैं। दरअसल बीते दिन विधानसभा में आरजेडी और बीजेपी के बीच लड्डू खिलाने को लेकर लड़ाई हो गई। बीजेपी विधायक की ओर से आरजेडी के लड्डू को उठाकर फेंक दिया गया, जिसके बाद राजद विधायक मुकेश रोशन के द्वारा कहा गया कि बिहार में पचहत्तर प्रतिशत आरक्षण का प्रस्ताव पास होने की खुशी में लड्डू खिलाया, लेकिन ये लोग आरक्षण विरोधी है, दलित पिछड़ों से इन्हें प्रेम नहीं है, इसलिए इन्होंने लड्डू फेंक दिया और लड़ाई कर ली। वहीं दूसरी ओर बीजेपी विधायक लाखेंद्र पासवान के द्वारा कहा गया कि राजद आरक्षण पचहत्तर प्रतिशत होने की खुशी में लड्डू खिलाने नहीं आए थे, बल्कि वे बता रहे थे कि छठ पूजा के बाद तेजस्वी यादव बिहार के मुख्यमंत्री बनेंगे, इसलिए हम लोग लड्डू बांट रहे हैं, आप लोग भी लड्डू खाइए और जश्न मनाइए। इसी बात को लेकर गुस्से में लड्डू उठाकर फेंक दिया। आंगनबाड़ी कर्मियों पर हुए लाठीचार्ज पर प्रशांत किशोर का बयान। बिहार की राजधानी पटना में आरजेडी ऑफिस पहुंची आंगनवाड़ी सेविकाओं और सहायिकाओं पर पटना पुलिस के द्वारा लाठीचार्ज किया गया। इसके अलावा महिलाओं पर वाटर कैनन का भी इस्तेमाल किया गया, जिससे कि कई आंगनवाड़ी सेविकाएं घायल हुई। इस घटना पर प्रतिक्रिया देते हुए जन सुराज के सूत्रधार प्रशांत किशोर ने कहा कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की सरकार में पटना में लाठीचार्ज करवाने का नियम बन गया है। सरकार ने एक फिक्स्ड पैरामीटर बनाया है कि लोगों को डाक बंगला चौराहा, बेली रोड, हड़ताली चौराहे पर घेरो और लाठियों से पिटवाओ। मुख्यमंत्री या उनके मंत्रियों पर कोई परेशानी नहीं आनी चाहिए। ये कहीं ना कहीं दिखाता है कि नीतीश कुमार के दिमाग में बैठ गया है कि हम काम करें या ना करें, जनता में कितना भी रोष हो, कोई ना कोई जुगाड़ लगाकर मुख्यमंत्री मुझको ही बने रहना है। उन्होंने कहा कि इन पर लाठीचार्ज किया गया, ये कोई नई बात नहीं है। कोई शिक्षक चला जाए उस पर भी लाठीचार्ज, बेरोजगार बच्चे जा रहे हैं उन पर भी लाठीचार्ज, सरपंच गए उन पर भी लाठीचार्ज, मुखिया गए उन पर भी लाठीचार्ज किया जा रहा है। नीतीश कुमार के मानसिक संतुलन पर केसी त्यागी का बड़ा बयान। बिहार विधानमंडल में शीतकालीन सत्र के दूसरे दिन बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा लड़कियों को शिक्षित करने से जनसंख्या नियंत्रण पर पड़ने वाले सकारात्मक प्रभाव के बारे में बात करते हुए कुछ आपत्तिजनक बातें कही गई थी, जिससे कि पक्ष विपक्ष की महिला विधायकों के द्वारा उन पर खूब तंज कसा गया। जिसके बाद बीते दिन सीएम नीतीश के द्वारा अपने इस बयान को लेकर विधानसभा में माफी भी मांगी गई थी। वहीं अब इस पर जेडीयू नेता केसी त्यागी के द्वारा मीडिया के सवाल का जवाब देते हुए विपक्ष पर पलटवार करते हुए कहा गया कि सीएम नीतीश के द्वारा जातिगत गणना के आंकड़े प्रचारित और प्रसारित किए गए हैं। उसके बाद विपक्षी दलों के नेताओं के मानसिक संतुलन जरूर खराब हो गए हैं। सीएम नीतीश का मानसिक संतुलन इतना सही है और इतना टिकाऊ है कि नब्बे साल के बाद जो सामाजिक न्याय की टकटकी लगाए देख रहे थे, उनके चेहरे पर एक विश्वास की झलक दिखाने का काम नीतीश कुमार के द्वारा किया गया है। पाकिस्तान को सेमीफाइनल में पहुंचने के लिए वसीम अकरम ने दिया अनोखा सुझाव। विश्व कप 2023 के सेमीफाइनल मुकाबले में पाकिस्तान की टीम पहुंच सके, इसको लेकर वसीम अकरम की ओर से पाकिस्तान टीम को एक अनोखा सुझाव दिया गया है। दरअसल वसीम अकरम के द्वारा पाकिस्तान चैनल पर विशेषज्ञ की भूमिका निभा रहे हैं। ऐसे में शो में आने से पहले वसीम अकरम के द्वारा सवाल का जवाब देते हुए कहा गया कि अगर पाकिस्तान को सेमीफाइनल में पहुंचना है तो पाकिस्तान को पहले बल्लेबाजी करके जो भी स्कोर बनाना चाहे बना ले। जब इंग्लैंड की बारी आए तो ड्रेसिंग रूम को बाहर से ताला मार दे। बीस मिनट का टाइम आउट होने पर पूरी की पूरी टीम वैसे ही आउट हो जाएगी और पाकिस्तान का नेट रन रेट भी बेहतर हो जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पाकिस्तान को सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई करने के लिए इंग्लैंड को बहुत बड़े अंतर से हराना होगा, जो कि नामुमकिन सा है।
भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। गुरु गोविंद सिंह 1675 में सिखों के गुरु नियुक्त हुए थे। स्वतंत्रता सेनानी तारकनाथ दास ने 1913 में कैलिफोर्निया के सैन फ्रांसिस्को शहर में गदर आंदोलन की शुरुआत की। भारत में 1950 को पहला भाप इंजन चितरंजन रेल कारखाने में बनाया गया। भाषा के आधार पर 1956 में मध्य प्रदेश राज्य का गठन किया गया। राजधानी दिल्ली 1956 में केंद्र शासित राज्य बना। पंजाब से अलग करके 1966 में हरियाणा राज्य का गठन किया गया। सन 1973 में मैसूर का नाम बदलकर कर्नाटक किया गया। पहली अंतर्राष्ट्रीय डाक टिकट प्रदर्शनी 1973 में नई दिल्ली में शुरू हुई। अपने समय के प्रसिद्ध उर्दू साहित्यकार व कवि अल्ताफ हुसैन हाली का जन्म अठारह सौ सैंतीस में हुआ। प्रसिद्ध सामाजिक कार्यकर्ता एवं मजदूर महाजन संघ की संस्थापक अनुसुईया साराभाई का जन्म अठारह सौ पचासी में हुआ। शिक्षा मंत्री मौलाना अबुल कलाम आजाद का जन्म अठारह सौ अट्ठासी में हुआ। प्रसिद्ध भारतीय क्रांतिकारी और राजनीतिज्ञ जे बी कृपलानी का जन्म अठारह सौ अट्ठासी में हुआ। भारतीय रिजर्व बैंक के चौदहवें गवर्नर आई जी पटेल का जन्म 1924 में हुआ। भारतीय हास्य अभिनेता जॉनी वाकर का जन्म 1926 में हुआ। भारत के नैतिकता और ईमानदारी का मूल्य समझने वाले पत्रकार अमिताभ चौधरी का जन्म 1927 में हुआ। हिंदी के प्रसिद्ध साहित्यकार कैलाश वाजपेयी का जन्म 1936 में हुआ। हिंदी फिल्मों की प्रसिद्ध अभिनेत्री माला सिन्हा का जन्म 1936 में हुआ। भारतीय परमाणु वैज्ञानिक अनिल काकोदकर का जन्म उन्नीस सौ तिरालीस में हुआ। मशहूर फिल्म निर्देशक और संगीत में ध्वनि के जानकार देवकी बोस का 1971 में निधन हुआ। प्रतिष्ठित कवि एवं गीतकार उमाकांत मालवीय का उन्नीस सौ बिरासी में निधन हुआ। कन्नड़ भाषा के कवि व लेखक कुप्पाली वेंकटप्पा पुटप्पा का उन्नीस सौ चौरानवे में निधन हुआ। आधुनिक काल के प्रसिद्ध हिंदी व राजस्थानी लेखक कन्हैया लाल सेठिया का 2008 में निधन हुआ। आज के दिन को राष्ट्रीय शिक्षा दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। वायरल में आज हम बात करेंगे नौकरियां देने के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी क्रम में आज हम बात करेंगे नौकरियां देने के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि एक website H T T P S colon slash slash R A S H T R I A V I K A S Y O J N A dot O R G विभिन्न पदों के लिए नौकरियां देने का दावा करती है और उम्मीदवारों से आवेदन शुल्क के रूप में एक हजार छह सौ पचहत्तर रुपए का भुगतान मांग रही है। पीआईबी ने ट्वीट में आगे लिखा है कि वेबसाइट फेक है, वेबसाइट का संबंध एग्रीकल्चर इंडिया से नहीं है। इस सेटिंग को ऑन कर ऑटोमेटिक ब्लॉक करें स्पैम कॉल्स। हमारे साथ कई बार ऐसा होता है कि हम स्पैम कॉल से परेशान हो जाते हैं। अगर आप भी स्पैम कॉल से परेशान हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि अगर आप एंड्रॉइड फोन का इस्तेमाल करते हैं तो आप ऐसे कॉल्स को नजरअंदाज कर सकते हैं। इसके लिए आपको बस एक सेटिंग को ऑन करने की जरूरत होगी। दरअसल गूगल की ओर से यूजर्स को स्पैम कॉल की जानकारी कॉल रिसीव करने से पहले दी जाती है। मालूम हो कि गूगल की यह सेटिंग एक खास तरीके से कॉल उठाने और कॉल करने के साथ ही काम करती है। बता दें कि सेटिंग ऑन होने से गूगल यूजर कॉलर का नाम स्क्रीन पर चेक कर सकता है। कॉल अगर स्पैम है तो गूगल अपने यूजर को कॉल आने पर ही इसके स्पैम होने की जानकारी फोन की स्क्रीन पर डिस्प्ले कर देता है। इसी तरह जब गूगल यूजर फोन से किसी ऐसे नंबर को डायल करता है जो उसकी कॉन्टैक्ट लिस्ट में सेव नहीं है तो कॉल करने पर उस नंबर से जुड़ी जानकारी डिस्प्ले होती है। इस सेटिंग को ऑन करने के लिए सबसे पहले आपको गूगल फोन ऐप को ओपन करना होगा। अब टॉप राइट कॉर्नर पर नजर आ रहे तीन डॉट ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। अब सेटिंग्स पर टैप करना होगा। अब कॉलर आईडी और स्पैम के ऑप्शन पर टैप करना होगा। अब see caller and स्पैम आईडी के आगे टोगल को ऑन करना होगा। इसी के साथ फिल्टर स्पैम कॉल्स के आगे टोगल को ऑन करना होगा। हाजीपुर में शूट हुई चांद चकोर 10 नवंबर को हुई रिलीज। सच्ची घटना पर आधारित रोमांटिक वेब सीरीज चांद चकोर बीते दिन 10 नवंबर को रिलीज हो चुकी है। लेकिन बता दें कि इस फिल्म की खास बात यह है कि इस फिल्म की शूटिंग बिहार के हाजीपुर के महनार में शूट हुई है। ऐसे में यह सीरीज बिहार के लोगों को काफी पसंद आने वाली है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह सीरीज एवीएन फिल्म्स ओटीटी पर रिलीज हुआ है। इस सीरीज के निर्माता रामेंद्र कुमार सहनी है, तो वहीं सह निर्माता गीता कुमारी है। वहीं इस सीरीज के निर्देशक नीरज सिन्हा है। इस फिल्म को लेकर निर्माता के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि इस फिल्म की कहानी बिहार की है, इसलिए इसकी कहानी को जीवंत बनाने के लिए इसकी शूटिंग हाजीपुर में की गई है। इस सीरीज में बिहार के कलाकारों को भी मौका दिया गया है। सीरीज का निर्माण एवीएन फिल्म्स के बैनर तले किया गया। बता दें कि इस सीरीज में मुख्य भूमिका के रूप में मनोज कुमार राव, स्मृति कश्यप, मनोहर तेरी, सत्यम, रोशन आर्या, पिंकी सिंह, सर्वेंद्र कुमार यादव, विकास राज और चंदन कुमार हैं। धनतेरस पर हरे निशान में बंद हुआ सेंसेक्स निफ्टी। बीते दिन धनतेरस के मौके पर सुबह से शेयर बाजार में उतार चढ़ाव देखा जा रहा था, लेकिन बीते दिन का कारोबार खत्म होते होते बीएसई सेंसेक्स बहत्तर अंकों के उछाल के साथ चौसठ हजार नौ सौ चार अंकों पर बंद हुआ, तो वहीं नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का निफ्टी तीस अंकों के उछाल के साथ उन्नीस हजार चार सौ पच्चीस पर बंद हुआ। बता दें कि जिन स्टॉक्स में बीते दिन तेजी देखी गई उनमें banking, pharma, FMCG, metals, energy, commodity, oil and gas sector शामिल है। वहीं जिन स्टॉक्स में गिरावट देखने को मिली उनमें आई ऑटो, मीडिया, हेल्थ केयर और कंज्यूमर ड्यूरेबल्स के शेयर रहे। मालूम हो कि सेंसेक्स के 30 शेयरों में से 13 शेयर तेजी के साथ और 17 गिरकर बंद हुए, जबकि निफ्टी के 50 शेयरों में 30 शेयर तेजी के साथ और 20 गिरावट के साथ बंद हुए। बीते दिन निफ्टी में दोनों ही इंडेक्स मिड कैप और स्मॉल कैप स्टॉक्स हरे निशान में बंद हुए। आंगनबाड़ी सेविकाओं को मिला पप्पू यादव का साथ। बीते दिन जन अधिकार पार्टी के अध्यक्ष पप्पू यादव आंगनबाड़ी सेविका के पास पहुंचे, जो विधानसभा सत्र के शुरुआती दिनों से ही लगातार पटना में जमी हुई है और शीतकालीन सत्र के अंतिम दिन यानी कि बीते दिन भी सभा कर रही हैं। वहीं इस दौरान पप्पू यादव के द्वारा उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव का नाम लिए बगैर कहा गया कि आप विपक्ष में थे तो कहा था कि हमारी सरकार आएगी तो आंगनबाड़ी सेविका का मानदेय दोगुना करेगी। केंद्र सरकार के द्वारा भी राज्य कर्मी बनाने का वादा किया गया था, फिर क्यों नहीं किया जा रहा। उन्होंने कहा कि आंगनबाड़ी सेविका चालीस दिन से हड़ताल पर है, तो मैं मांग करता हूं कि उनकी मानदेय सरकार को देना होगा। अगर उनकी कटौती की गई तो पप्पू यादव सड़क पर उतरेगा। सरकार चयन मुक्त की बात कर रही है तो ढाई लाख आंगनबाड़ी सेविका कहां जाएगी। मैं एक बार फिर चेतावनी देता हूं कि छेड़िए नहीं, छेड़िएगा तो पप्पू यादव छोड़ेगा नहीं। आंगनबाड़ी सेविकाओं को अगर चयन मुक्त किया गया तो फिर सड़क से सदन तक हंगामा होगा।
हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपया करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में किसने जलवायु परिवर्तन और परमाणु ऊर्जा पर 2023 अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन की अध्यक्षता की है? Option A America, option B Bharat, option C UAE, option D रूस।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी यूएई। अगला सवाल, हाल ही में जारी हरून इंडिया रिच लिस्ट 2023 के अनुसार कौन सबसे अमीर भारतीय की सूची में शीर्ष स्थान पर है? Option A Ratan Tata, option B Gautam Adani, option C Mukesh Ambani, option D इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी मुकेश अंबानी। अगला सवाल, बिहार में नक्सलवाद की शुरुआत किस जिले से हुई थी? Option A nalanda, option B Bhojpur, option C Gaya, option D Patna. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी भोजपुर। अगला सवाल, देश में पहली बार राजनीतिक जांच आयोग का गठन किस राज्य में हुआ? Option A Uttar Pradesh, option B Bihar, option C Paschim Bengal, option D Rajasthan. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी बिहार। अगला सवाल, संपूर्ण क्रांति देश के किस राज्य से संबंधित है? Option A Rajasthan, option B Uttar Pradesh, option C Bihar, option D Paschim Bengal. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी बिहार।
बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था, जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है विवेक मिश्रा, खुशी शर्मा, सन्नी कुमार, अनवर करीम खान, कुश कुमार यादव, अजीम फिरदौस, मंजू देवी, मंटू कुमार, अतीक खान, राजीव कुमार, गोनर शर्मा, अंजू कुमारी, चंद्रदीप कुमार, कौशल सिंह, नवल पासवान। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आप सभी Chhoti Diwali कैसे मना रहे हैं? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें bihari news। और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।